डियर स्टूडेंट्स, ये आपकी क्लास थर्ड की मोरल एजुकेशन की बुक है। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका नाइन्थ चैप्टर है खंड दंत। जो कि दांत के टूटने की स्टोरी है। शायद आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा हो, बट ये है आचार्य चाणक्य की कहानी, जिनका दांत टूट जाता है, उन्हीं के ऊपर ये स्टोरी है। चले स्टार्ट करते हैं, देखते हैं, इसे रीड करते हैं। प्राचीन भारत के इतिहास में महान कूटनीतिज्ञ आचार्य चाणक्य का नाम अपना अलग ही नाम नहीं है, सॉरी, अपना अलग ही स्थान है। मतलब कि प्राचीन भारत के इतिहास में चाणक्य का जो स्थान है, जगह है उनकी, वो अलग है, अलग मानी जाती है। कूटनीति के आचार्य चाणक्य थे, कूटनीति के थे। वे सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु भी थे और प्रधानमंत्री भी थे। मतलब कि वो चाणक्य जो थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे और प्रधानमंत्री भी थे। वे बहुत ही बुद्धिमान और चतुर थे। उन्हें राजनीति के सभी दाव पेचों का अच्छा ज्ञान था। चतुर से चतुर राजनीतिज्ञ की भी उनके सामने नहीं चल पाती थी। मतलब कि वो उस समय के महान, मतलब वो थे, आचार्य थे चाणक्य, जो कि बहुत ज़्यादा बुद्धिमान और चतुर थे, मतलब चालाक थे और बहुत ज़्यादा दिमाग वाले थे, बहुत ज़्यादा ज्ञान वाले, और उन्हें राजनीति के सभी दांव पेचों के बारे में अच्छी तरह से पता था, उनको अच्छी तरह ज्ञान था। और चतुर से मतलब कि जितने चालाक से चालाक राजनीतिक, मतलब कि राज की, राज के जो नेताएं, नेता थे, वो उनके सामने नहीं टिक पाते थे। चाणक्य अपने समय के लौह पुरुष माने जाते थे। राजद्रोहियों का दमन करने में उन्हें तनिक भी दया नहीं आती थी। मतलब कि चाणक्य जो थे वो अपने ही जमाने के, अपने समय के लौह पुरुष, मतलब कि ऐसा पुरुष जो देश के प्रति मतलब बलिदान करने के लिए हमेशा तैयार रहे, तो लौह पुरुष माने जाते थे, ऐसे पुरुष माने जाते थे जो राजद्रोही, मतलब कि राज के जो आतंकवादी थे, जो आ, राज को, राज के जो दुश्मन थे, उनको मतलब कि उनके साथ बुरा करने में जरा सा भी नहीं उन दया करते थे। मतलब कि वो अपने राजद्रोहियों के साथ बुरा व्यवहार करने में जरा सा भी नहीं कतराते नहीं थे और दया नहीं करते थे उन पे। वे शासन चलाने में वज्र के समान कठोर थे। मतलब कि वो शासन को अपने चलाने में काफी कठोर, काफ़ी मतलब रूड मतलब कि स्ट्रिक्ट टाइप के थे, बहुत स्ट्रिक्ट टाइप के थे। विपक्षी को क्षमा करना तो वे जानते ही नहीं थे। जो चाणक्य अपने सामाजिक जीवन में कठोर हृदय वाले थे, वही अपने व्यक्तिगत जीवन में फूल के समान कोमल, सरस और सहृदय थे। चाणक्य बुद्धि के तो धनी थे ही, साथ ही हृदय के भी धनी थे। मतलब कि चाणक्य जो थे, वो अपने दुश्मनों को कभी भी माफ़ नहीं करते थे, क्षमा नहीं करते थे और उन्हें जा मतलब कि ऐसे नहीं छोड़ते थे, जाने नहीं देते थे बिना मतलब कुछ उनके साथ उन्हें सजा दिए बगैर। और चाणक्य जो थे वो सामाजिक जीवन में मतलब कि समाज, सामाजिक जीवन के लिए बहुत कठोर हृदय वाले मतलब कि बहुत ज़्यादा मतलब होता है ना स्ट्रिक्ट टाइप का, बहुत ज़्यादा रूड टाइप का बिहेव करने वाले, बहुत कठोर, बहुत स्ट्रिक्ट थे, स्ट्रिक्ट टाइप थे, टाइप के थे जो जनता के लिए, अपने आसपास लोगों के लिए। लेकिन उनका जो व्यक्तिगत जीवन था, मतलब कि जो उनका घर था, उनके साथ अपने साथ रहने वाले लोगों के साथ, वो बहुत ज़्यादा कोमल, बहुत प्यार से, सरस और बहुत अच्छे मतलब अच्छी तरह से मीठी वाणी के साथ प्रस्तुत मतलब कि प्रस्तुत होते थे, बहुत मतलब कि इस तरह बिहेव करते थे बहुत अच्छी तरीके से। और चाणक्य जो थे वो बुद्धि के तो धनी थे, मतलब कि अपने दिमाग में, दिमाग के तो बहुत ज़्यादा ज्ञानी थे, लेकिन वो दिल से भी बहुत ज़्यादा ज्ञानी थे, बहुत ज़्यादा धनी थे, बहुत अमीर थे। यह घटना आचार्य चाणक्य के बचपन की है। बालक चाणक्य अपने माता पिता की गोद में खेलकर बड़ा होता गया। जब वह छह साल का हुआ तो एक दिन चाणक्य अपने मित्रों के साथ खेलकर अपनी माता के पास घर लौटा। माता ने बेटे को बड़े प्रेम प्यार से अपने पास बैठाया। मतलब कि ये सब घटने, घटना जो है वो आचार्य चाणक्य के बचपन की है, जो आगे चल के आपको बताई जा रही है कि जो चाल, चाणक्य थे, बालक चाणक्य जो थे लड़के, वो अपने माता पिता के साथ उनके गोद में पलकर बड़े हुए थे और माता पिता ने अपने बेटे मतलब कि जब वो छह साल के हुए थे तो एक दिन चाणक्य ने अपने मित्रों के साथ खेल कर मतलब कि चाणक्य जो थे वो अपने दोस्तों के साथ खेल कर घर वापस जब आए तो उन्होंने अपने माता मतलब उनकी जो माँ थी वो उन्हें बहुत प्यार से अपने पास बैठा, उन्होंने बैठाया। खाने पीने के लिए उसे फल व फूल दिया।
उसे फल व दूध दिया। दूध पीते हुए बालक चाणक्य को देखकर माता के नेत्रों में आँसू छलक आए। मतलब कि चाणक्य को उन्होंने अपने पास बैठाया, खाने के लिए, पीने के लिए उन्होंने दूध और फल दिया। जब दूध पीते हुए बालक को मतलब अपने बच्चे को उनकी माता ने देखा तो उनके आँखों से आँसू टपक पड़े। माता को रोता हुआ देखकर बालक चाणक्य ने जब अपने माता से उसके रोने का कारण पूछा तो माता ने कहा, बेटा, तेरे भाग में राज छत्र धारण करना लिखा है। तुम थोड़े से प्रयत्न से ही किसी बड़े राज्य के स्वामी बन जाओगे। मैं इसी बात को सोच सोच कर रो रही हूँ। मतलब कि उनकी माँ ने कहा कि बेटा मतलब कि रोते हुए जब देखा तो माता को अपने, सॉरी, चाणक्य ने अपनी माँ को रोते हुए देखा तो पूछा कि आप क्यों रो रही हैं और आपकी रोने का क्या कारण, आप बताइए। तो उनकी माँ ने कहा कि बेटा, तुम्हारी किस्मत में, तुम्हारे भाग में राज छत्र धारण करना, मतलब कि राज करना है, छत्रों का राज धारण करना है और तुम थोड़े से ही प्रयत्न, मतलब कि थोड़ी सी कोशिश के बाद ही तुम बहुत बड़े राज के स्वामी बन जाओगे और मैं इसी बात को सोचकर रो रही हूँ। चाणक्य ने हँसते हुए कहा, माता जी, इसमें रोने की कौन सी बात है? तुम्हें तो प्रसन्न होना चाहिए कि तुम्हारा बेटा राजा बनेगा। माँ, सच बताओ, तुम क्यों रो रही हो? तुम्हारे रोने का कोई दूस, कोई दूसरी, दूसरा ही कारण है? मतलब कि चाणक्य ने हँसते हुए कहा कि माता जी, मतलब माँ, इसमें रोने की क्या बात है कि आपका बेटा आगे चल के राजा बनेगा, तो इसमें रोने की कोई बात नहीं है, तो बहुत खुशी की बात है कि आपका बेटा राजा बनेगा। और सच बताइए कि मतलब आप क्यों रो रही हैं, क्या इस मतलब कोई दूसरा कारण है आपके रोने का? माता बोली, बेटा मैं तेरी उन्नति पर नहीं, अपने दुर्भाग्य पर रो रही हूँ। अधिकार पाकर लोग अपने सगे संबंधी तक की उपेक्षा करने लगते हैं। जब तुम राजा बन जाओगे तो तुम मुझे भूल जाओगे। राजा बनकर तुम मेरे प्यार व दुलार को ठुकरा दोगे, मुझे पूछोगे भी नहीं। राजा बनकर मेरा लाल मेरे हाथों से निकल जाएगा। यही सोचकर रो पड़ी थी। मतलब कि फिर वो कहती हैं अपने बेटे से कि मैं तेरी उन्नति, मतलब कि तेरी बड़ाई पर, तेरी कामयाबी पर, मतलब अब तेरी कामयाबी पर, उन्नति पे नहीं रो रही हूँ, मैं तो अपने दुर्भाग्य पर रो रही हूँ, अपने ऐसी, ऐसे भाग, ऐसी किस्मत पे रो रही हूँ कि अधिकार पाकर लोग अपने जो सगे संबंधी हैं उनकी उपेक्षा करने लगते हैं, उनको मतलब कि अच्छा तो उनकी बड़ाई करने लगते हैं, लेकिन जब तुम राजा बनोगे तो तुम मुझे भूल जाओगे और राजा बनकर तुम मेरे जो प्यार, लाड दुलार है, इन सबको तुम भूल जाओगे और मुझे पूछोगे भी नहीं। और राजा बनकर मेरा लाल मेरे हाथों से निकल जाएगा, इस बात को सोचकर मैं रो रही हूँ। तो ये जो आपका Chapter 9 है, वो इसका सेकंड पार्ट हम सेकंड वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे और रीड कराएंगे। इतना पहले आप लोग अच्छे से रीड करिए और अंडरस्टैंड करिए चाणक्य के बारे में।